नमस्कार दोस्तों, 26 जनवरी 2019 के current affairs के वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आप सभी लोगों के लिए एक बड़ी न्यूज़ है, चूंकि आज 26 जनवरी है तो इस अवसर पर मैं आपके लिए लेकर आया हूं अब तक का सबसे बड़ा OFFER. यानी कि अगर आप पिछले सात महीने का current affairs का मंथली PDF लेना चाहते हैं तो आप इसे परचेज कर सकते हैं। आज बहुत बड़ा OFFER मैंने अप्लाई किया है। जब आप परचेज करेंगे उस समय आपको एक कोड एंटर करना होगा, offer O double F E R offer, और बिना स्पेस दिए आपको लिखना है टेन। ठीक है, ये OFFER का कोड जो है ये उन्हीं लोगों को पता रहेगा जो लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे। तो जल्दी से परचेज कर लीजिए पिछले सात महीने का current affairs. वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं सारी जानकारी दे दूंगा। तो देखो, कल हम लोग एक क्वेश्चन कर रहे थे और ये बहुत बड़ा क्वेश्चन बनने जा रहा है। हम लोगों ने क्वेश्चन किया था कि हाल ही में एक ऐसा देश है जिसने अमेरिका के साथ में अपने पॉलिटिकल रिलेशनशिप को ख़त्म कर लिया है, और उस देश का नाम मैंने बताया था वेनेजुएला। ठीक है, तो अभी ये बहुत बड़ा इशू बनता जा रहा है और जब तक ये इशू चलेगा, महीने, दो महीने, तीन महीने, हम इसको बराबर कवर करेंगे। ठीक है, upsc के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत बड़ा टॉपिक बनेगा। तो यहाँ पर अभी रिसेंट में न्यूज़ क्या आई है कि मैंने आपको बताया था कि जो वेनेजुएला की सरकार है, यहाँ पर आपको दिखाया था कि साउथ अमेरिका में ये जो वेनेजुएला शहर है, यहाँ पर क्या था कि महंगाई इस देश की बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही थी, जिसके खिलाफ उस देश के नागरिक जो हैं वो प्रदर्शन कर रहे थे। और चूंकि मुद्दा इनके देश का था, अमेरिका ने उसमें दखल दिया और अमेरिका ने क्या किया, जो विरोधी पार्टी के जो आ, लीडर थे उनको प्रेसिडेंट के नाम पर अपॉइंट कर दिया, जिसके लिए डोनाल्ड ट्रंप ने एक ट्वीट किया था। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि चूंकि अमेरिका ने वहाँ के जो करंट प्रेसिडेंट हैं उनको प्रेसिडेंट मानने से मना कर दिया है, तो चाइना जैसे देश हैं, जैसे चाइना हो गया और रसिया जैसे देश हैं, चाइना और रसिया जो हैं, बाकी सारे देश तो अमेरिका के पक्ष में है कि वो उसने जो किया सही किया, लेकिन चाइना और रसिया जैसे बड़े-बड़े देश जो हैं वो वेनेजुएला के पक्ष में हैं। उनका कहना है कि अमेरिका ने ये गलत किया। ठीक है, वो चाहते हैं कि जो प्रेसिडेंट पहले से था वही यहाँ पर प्रेसिडेंट रहे। तो अभी ये दो गुट बन गए हैं, पहला गुट जो विपक्षी पार्टी को अपना प्रेसिडेंट मानते हैं और दूसरा ग्रुप जो करंट में अभी प्रेसिडेंट हैं उनको अपना प्रेसिडेंट मानते हैं। तो ये बहुत बड़ा इशू हो रहा है, तो इसको पूरा कवर करेंगे। उससे पहले देखते हैं आज के questions कौन-कौन से बने हैं। आज का सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों बना है कि हाल ही में किसे मलेशिया का नया राजा चुना गया है। तो यहाँ पर मलेशिया भारत के पास का एक देश है जिसके नए जो राजा हैं चुने गए हैं सुल्तान अब्दुल्ला।
ठीक है, सुल्तान अब्दुल्ला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अक्सर आपने टीवी में सुना होगा या फिर बहुत बार सुना होगा, लोग मलेशिया घूमने जाते हैं। तो देखो हम लोगों को अगर मलेशिया जाना हो तो कैसे जाएंगे, उससे पहले देख लो सुल्तान अब्दुल्ला का फोटो आपको दिखा देता हूँ। ये है सुल्तान अब्दुल्ला जिनको मलेशिया का नया राजा बनाया गया है। मलेशिया की जो कैपिटल है वो है कुआलालंपुर और वहाँ की जो मुद्रा है वो है मलेशियाई रिंगित, वहाँ की जो करेंसी हो जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाएंगे कि अगर आपको मलेशिया जाना हो तो कैसे जाना पड़ेगा, कहाँ पर है। तो देखो यहाँ पर ये रहा अपना प्यारा भारत, और भारत से सबसे पास का अगर कोई टूर बनाता है, मतलब कभी आपको भी अगर भारत से बाहर कहीं घूमने जाना हो तो ऐसा नहीं कि नेपाल चले गए, ठीक है, अगर आपको आउट ऑफ इंडिया कहीं जाना है तो मलेशिया पास में पड़ता है। ज़्यादातर लोग पहला टूर जो अपना बनाते हैं वो मलेशिया में ही बना लेते हैं, चूँकि ये बहुत पास में भी है। तो यहाँ पर ये देखो कि ये यहाँ पर रेड कलर से जो आपको दिख रहा है ये रहा मलेशिया। ठीक है, तो यहाँ पर इतनी दूरी पर आपका मलेशिया पड़ेगा। तो मैप में आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई। एक बार क्वेश्चन फिर से देख लेते हैं कि मलेशिया का नया जो राजा है वो किसे चुना गया है? सुल्तान अब्दुल्ला को मलेशिया का नया राजा चुना गया है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में इंडिगो ने किसे नए सीईओ के रूप में नामित किया है? तो नाम याद रखना है, अपॉइंटमेंट वाला क्वेश्चन है। तो इंडिगो ने जो नए सीईओ बनाए हैं वो बनाए हैं रोजो, रोनोजॉय दत्ता को। नाम अच्छे से क्लियर कर लेना, एक बार अपने मन में क्वेश्चन बोल के देखो और उसका आंसर बोल के देखो तो आपको आंसर याद भी हो जाएगा। वीडियो के साथ साथ याद होती चलेंगी चीज़ें तो बड़ा अच्छा लगता है, अदरवाइज 10 मिनट बर्बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो रोनोजॉय दत्ता जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इतना मुझे ऐसा फील होता है कि जितनी मेहनत से मैं current affairs बना रहा हूँ, इसके बावजूद भी अगर आप क्वेश्चन गलत करके आते हो यानी कि आपकी बहुत बड़ी कमी है। अपनी तरफ से ईमानदार बनो। इतना मैं चैलेंज कर सकता हूँ कि आपके साथ, आपके साथ मैं मेहनत करने को तैयार हूँ और मैं मेहनत कर भी रहा हूँ आपके लिए, इसके बावजूद मुझे रिजल्ट चाहिए। आप लोग जल्दी से जल्दी एग्जाम क्वालिफाई करिए। तो यहाँ पर देखो अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या बना है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस जो है वो किस दिन मनाया जाता है? तो ये जो देखो नेशनल वोटर्स डे जिसको बोलते हैं, ठीक है, नेशनल वोटर्स डे, इसको हर साल मनाया जाता है 25 जनवरी को। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 25 जनवरी को हर साल नेशनल वोटर्स डे मनाया जाता है। यहाँ पर इसका फोटो आप देख सकते हैं, नेशनल वोटर्स डे 25 जनवरी को मनाया जाता है, यानी कि 26 जनवरी से एक दिन पहले। ठीक है, तो यहाँ पर देखो आपको इससे अच्छा current affairs नहीं मिल पाएगा। क्वेश्चन के साथ साथ आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन और फोटोज भी मिल रही हैं, तो याद करने में आसानी हो जाती है। ठीक है, इस बार का जो नेशनल वोटर्स डे है उसका जो सब्जेक्ट है वो है no voter to be left behind. ठीक है, ये इस बार का इसका सब्जेक्ट है।
और पहले क्या होता था कि वोट करने के लिए आपके पास में आयु जो सीमा जो थी वो 21 साल रखी गई थी, ठीक है, लेकिन अब इसको घटाकर 1988 में 18 वर्ष कर दिया गया है। तो ये क्वेश्चन भी एक एग्जाम में पूछा जा सकता है कि किस सन में जो वोटर्स की आयु होती है, आयु सीमा, उसको 21 से घटाकर 18 कर दिया गया है। तो इसको 1988 में 21 से 18 कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, देखो अभी इस समय इंडिया में बाघों की संख्या जो है निरंतर रूप से कम होती जा रही है। तो जिसमें क्या है कि एक ऐसा राज्य है, उसने क्या किया है कि किस प्रदेश ने बाघों की रक्षा के लिए राज्य बाघ संरक्षण बल का गठन किया है। तो देखो एक फोर्स को बनाया है, एक फोर्स डेवलप की है जिसको बोलते हैं बाघ संरक्षण बल। इसको देखो कहाँ पर शुरू किया गया है, इसको गठित किया है तेलंगाना में। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तेलंगाना ने बाघों की रक्षा के लिए एक फोर्स का गठन किया है। यहाँ पर आपको बाघों का फोटो दिखा देते हैं। अच्छा एक चीज बताना, तेलंगाना के सीएम का नाम और वहां के गवर्नर का नाम, दो चीजें यहाँ पर आंसर देना, तेलंगाना के सीएम और गवर्नर का नाम क्या। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं, आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन, जिंदगी नामा नामक उपन्यास की प्रसिद्ध हिंदी लेखिका का क्या नाम है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो यहाँ पर देखो जिंदगी नामा नाम का उपन्यास जिन्होंने लिखा है उनका निधन हो गया है, वो है कृष्णा सोबती। यहाँ पर इनका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इस वजह से है क्योंकि कृष्णा सोबती को ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर उनके और कुछ भी फेमस उपन्यास हैं जो अब हो सकता है एग्जाम में पूछे जाएं, जैसे कि सूरजमुखी अंधेरे में, डार के बिछुड़ी, जिंदगी नामा, ये इनके फेमस उपन्यास हैं जिसकी वजह से ये फेमस हुई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दिन किस राज्य का स्थापना दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है? तो यहाँ पर देखो 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे मनाया जाता है, एक तो ये चीज हो गई। 26 जनवरी तो आज है, सभी को पता होगा, लेकिन कह रहा है 25 जनवरी को किस राज्य का स्थापना दिवस भी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसको 25 जनवरी 1971 को केंद्र शासित प्रदेश से पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया था, ठीक है। इस प्रकार से ये भारत का 18वां राज्य बना था जिसको नया दर्जा मिला था, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी। अभी देखो थोड़े दिन पहले हम लोगों ने वसीम जाफर के बारे में पढ़ा था, जिनको लेकर एक और नया क्वेश्चन बना है। कह रहे हैं कि वसीम जाफर कितने बार रणजी ट्रॉफी के एक सीजन में 1000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा 2 टाइम्स।
ठीक है, दो बार। रणजी ट्रॉफी में एक हज़ार से ज़्यादा रन बनाने वाले आ, दो बार ये ऐसा काम कर चुके हैं, तो वसीम जाफ़र इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। देखो जितनी तरीके पेट्रोल के राइस, जिस तरीके से पेट्रोल के प्राइस बढ़ते जा रहे हैं और फ्यूचर में पेट्रोल की अवेलेबिलिटी भी कम होती जा रही है, तो जाहिर सी बात है हम लोग इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए की तरफ ट्रेंड करेंगे। तो भारत ने इलेक्ट्रिक वाहनों के विस्तार योजना के लिए किस देश को आमंत्रित किया है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा चाइना। ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि चाइना के साथ में भारत ने ऐसा करार किया है। अभी एक यूनाइटेड नेशन की एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था वो भी 2019 में और 2020 में कौन बना रहेगा? तो 2019 और 20 में दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने वाली जो अर्थव्यवस्था है वो भारत बना रहेगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्थाओं में से एक बना रहेगा। तो दोस्तों ये तो थे आज के क्वेश्चन। अब कुछ रिवीजन भी कर लेते हैं। देखो रिवीजन बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज आप चीज़ों को भूल जाओगे। सभी लोग ईमानदारी से कमेंट करना कि ग्लोबल इन्वेस्टर शिखर सम्मेलन जो है ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया है। हाल ही में यस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नामित किया गया है? और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय बालिका दिवस किस दिन मनाया जाता है। वीडियो आपको थोड़ा सा भी फायदा पहुंचाता हो तो इसको दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें सो that इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच बन सके। Thank you for watching this video.